हेलो एवरीवन, आप सभी का फिर से स्वागत है। यह ghatna chakra polity का डिस्कशन है और हमारा टॉपिक चल रहा है लोकपाल और महत्वपूर्ण आयोग। इस टॉपिक से रिलेटेड शेष प्रश्न कुछ बचे हुए हैं, पहले इनको कवर करते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं 41 से। कथन ए कह रहा है कि राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग का अध्यक्ष वह व्यक्ति होता है जो भारत का मुख्य न्यायाधीश रह चुका हो। कारण आर है, उक्त आयोग के यानी राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष का कार्यकाल पांच वर्ष अथवा सत्तर वर्ष की आयु पर्यंत पर जो भी पहले हो धारित करता है। कथन ए और कारण आर दोनों गलत है, इसके बारे में हम लोगों ने पहले भी डिस्कस किया है। तो इसका सही जवाब होगा डी ऑप्शन, ए और आर दोनों गलत है। देखिए, मानवाधिकार संरक्षण संशोधन अधिनियम 2019 के द्वारा उन्नीस सौ तिरानवे के अधिनियम में हुए संशोधन के अनुसार राष्ट्रीय मानवाधिकार का अध्यक्ष ऐसा व्यक्ति हो सकता है जो सर्वोच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश या न्यायाधीश रहा हो। आयोग के अध्यक्ष का कार्यकाल भी पांच वर्ष से घटाकर तीन वर्ष अथवा सत्तर वर्ष की आयु तक जो भी पहले हो कर दिया गया है। अतः वर्तमान परिप्रेक्ष्य में विकल्प डी सही उत्तर है। बयालीस नंबर क्वेश्चन है, राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे के अनुसार निम्नलिखित में से कौन एक इस आयोग का अध्यक्ष बन सकता है? तो आपको मालूम है इसका सही जवाब क्या होगा। देखिए, इसमें जो ऑप्शन दिया गया है सही नहीं है, ठीक है। तो राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे के अनुसार कौन जो है इस आयोग का अध्यक्ष बन सकता है जो सर्वोच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश या न्यायाधीश रहा हो, ध्यान रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री है, राज्य मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष और सदस्यों की नियुक्ति निम्न में से किसके द्वारा की जाती है? तो राज्य मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष और सदस्यों की नियुक्ति निम्न में से किसके द्वारा की जाती है? इसका सही जवाब होगा राज्यपाल के द्वारा। B option is right option. देखिए, मानव मानव अधिकार संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे की धारा 22 के तहत राज्य मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष और सदस्यों की नियुक्ति राज्यपाल के द्वारा की जाती है। राज्यपाल के द्वारा यह नियुक्तियां एक समिति के सिफारिशों के आधार पर की जाती है, जिसमें मुख्यमंत्री अध्यक्ष होते हैं तथा सदस्यों के रूप में विधानसभा अध्यक्ष, राज्य गृह मंत्री और विधानसभा में विपक्ष के नेता शामिल होते हैं। परंतु जहां किसी राज्य में विधान परिषद है, वहां उस परिषद का सभापति और उस परिषद में विपक्ष का नेता भी समिति के सदस्य होते हैं, ध्यान रखिएगा। चौवालीस नंबर क्वेश्चन है, राज्य मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष एवं सदस्यों की नियुक्ति की जाती है किनके द्वारा?
तो राज्य मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष एवं सदस्यों की नियुक्ति राज्यपाल के द्वारा की जाती है। आगे बढ़ते हैं, 45 नंबर है, राज्य मानवाधिकार आयोग के सदस्यों के रूप में उच्च न्यायालय का कोई आसीन न्यायाधीश या कोई आसीन जिला न्यायाधीश किसके परामर्श के पश्चात नियुक्त किया जा सकता है? इसका सही जवाब होगा संबंधित राज्य के उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के परामर्श के पश्चात। B option is right option. आगे बढ़ते हैं, इसके बारे में हम लोगों ने डिस्कस किया था। 46 नंबर क्वेश्चन है, राज्य आयोग के अध्यक्ष पद पर हुई रिक्ति के दशा में किसी एक सदस्य को अध्यक्ष के रूप में कार्य करने के लिए प्राधिकृत करने की शक्ति किसे है? बताइए, इसके बारे में हम लोगों ने डिस्कस किया है। सही जवाब होगा राज्यपाल। मानव अधिकार संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे के धारा 25 के अनुसार अगर बात करें तो राज्य आयोग के अध्यक्ष की मृत्यु, पद त्याग या अन्य कारण से उसके पद में हुई रिक्ति की दशा में राज्यपाल अधिसूचना के द्वारा सदस्यों में से किसी एक सदस्य को जो है अध्यक्ष के रूप में तब तक कार्य करने के लिए प्राधिकृत कर सकेगा जब तक कि ऐसे रिक्ति को भरने के लिए अध्यक्ष की नियुक्ति नहीं हो जाती। ध्यान रखिएगा। सैंतालीस नंबर क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा एक राज्य मानवाधिकार आयोग का कार्य नहीं है? कौन सा एक राज्य मानव अधिकार आयोग का कार्य नहीं है? तो सही जवाब होगा मानव अधिकारों का उल्लंघन करने वाले को सजा देना, डी ऑप्शन इसका कार्य नहीं है। मानव अधिकारों का उल्लंघन करने वालों का सजा देना जो है राज्य मानवाधिकार आयोग का कार्य नहीं है। अन्य सभी विकल्प जो दिए गए राज्य मानवाधिकार आयोग के कार्यों के अंतर्गत जो है आते हैं। 48 है, राज्य आयोग अपना वार्षिक प्रतिवेदन किसके समक्ष प्रस्तुत करता है? जो राज्य आयोग है अपना वार्षिक प्रतिवेदन जो है किसके समक्ष प्रस्तुत करता है? इसका सही जवाब होगा राज्य सरकार के समक्ष, यानी बी ऑप्शन। मानव अधिकार संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे के अनुसार अगर बात करें तो राज्य आयोग यानी स्टेट कमीशन जो है इससे तात्पर्य राज्य आयोग से तात्पर्य राज्य मानव अधिकार आयोग से है और यह आयोग राज्य सरकार को वार्षिक प्रतिवेदन प्रस्तुत करता है। राज्य सरकार इस प्रतिवेदन को विधानमंडल के सदन या सदनों के समक्ष रखवाता है। 49 नंबर है, आयोग राज्य आयोग का प्रत्येक सदस्य एवं मानव अधिकार संरक्षण अधिनियम के अधीन कृत्यों का प्रयोग करने के लिए आयोग या राज्य आयोग के द्वारा नियुक्त या प्राधिकृत प्रत्येक अधिकारी समझा जाता है।
इसको मैं फिर से रिपीट कर देता हूं, ध्यान से सुनिएगा। कह रहा कि आयोग राज्य आयोग का प्रत्येक सदस्य एवं मानव अधिकार संरक्षण अधिनियम के अधीन कृत्यों का प्रयोग करने के लिए आयोग या राज्य आयोग के द्वारा नियुक्त या प्राधिकृत प्रत्येक अधिकारी समझा जाता है लोक सेवक। B option is right option, ध्यान रखिएगा। और इसके बारे में देख लेते हैं। मानव अधिकार संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे के धारा उनचालीस के तहत राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग राज्य आयोग का प्रत्येक सदस्य एवं मानव अधिकार संरक्षण अधिनियम के अधीन कृत्यों का प्रयोग करने के लिए आयोग या राज्य आयोग के द्वारा नियुक्त या प्राधिकृत प्रत्येक अधिकारी भारतीय दंड संहिता के धारा 21 के अर्थ में लोक सेवक समझा जाता है। 15 नंबर है, मानव अधिकार न्यायालयों में मामले के संचालन के प्रयोजनार्थ और राज्य सरकार एक अधिवक्ता को विशिष्ट लोक अभियोजक के रूप में विनिर्दिष्ट कर सकती है जो कम से कम कितने वर्षों तक प्रैक्टिस में रहा है। तो इसका सही जवाब होगा जो कम से कम सात वर्षों तक प्रैक्टिस में रहा है। डी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है। मानव अधिकार संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे के धारा 31 के अनुसार अगर बात करें तो राज्य सरकार प्रत्येक मानव अधिकार न्यायालय के लिए अधिसूचना के द्वारा एक लोक अभियोजक विनिर्दिष्ट कर, कर सकेगी या किसी ऐसे अधिवक्ता को जिससे जिसने कम से कम सात वर्ष तक अधिवक्ता के रूप में विधि व्यवसाय किया हो, उस न्यायालय में मामलों के संचालन के प्रयोजन के लिए विशेष लोक अभियोजक के रूप में नियुक्त करेगी। ध्यान रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, इक्यावन नंबर है, भारतीय दंड संहिता के धारा 175, धारा 178 और धारा एक सौ उन्नासी, धारा 180 या धारा 228 में वर्णित अपराध के संदर्भ में मानव अधिकार आयोग को समझा जाता है। भारतीय दंड संहिता के धारा 175, धारा 178, धारा एक सौ उन्नासी, धारा 180, धारा 228 में वर्णित अपराध के संदर्भ में मानव अधिकार आयोग को समझा जाता है सिविल न्यायालय, यानी बी ऑप्शन। मानव अधिकार संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे के धारा तेरह चार के अंतर्गत अगर बात करें तो भारतीय दंड संहिता के धारा 175, धारा 178, धारा एक सौ उनासी, धारा 180 या धारा 228 में वर्णित अपराधों के संदर्भ में मानव अधिकार आयोग को सिविल न्यायालय समझा जाता है। साथ ही उन्नीस सौ तिरानवे के अधिनियम के धारा तेरह पांच के तहत मानव अधिकार आयोग के समक्ष प्रत्येक कार्यवाही को भारतीय दंड संहिता के धारा एक सौ तिरानवे और धारा 228 के अर्थ में तथा धारा एक सौ छियानवे के प्रयोजनों के लिए न्यायिक कार्यवाही समझा जाता है और आयोग को दंड प्रक्रिया संहिता 1973 के धारा एक सौ पंचानवे और अध्याय 26 के सभी प्रयोजनों के लिए सिविल न्यायालय समझा जाता है।
बावन नंबर क्वेश्चन है, सशस्त्र बलों के सदस्यों के द्वारा मानव अधिकारों के अतिक्रमण के शिकायतों के बारे में आयोग स्वप्रेरणा से या किसी अर्जी की प्राप्ति पर क्या करेगा? इसमें आपको बताना है। ऑप्शन ए है स्वयं जांच करेगा, जांच करने के लिए संबंधित पुलिस अधिकारियों को निर्देशित कर सकेगा, और सी है केंद्रीय सरकार से रिपोर्ट मांग सकेगा, उपयुक्त में से कोई नहीं। इसका सही जवाब होगा केंद्रीय सरकार से रिपोर्ट मांग सकेगा। सी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है। मानव अधिकार संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे की धारा उन्नीस के अनुसार अगर बात करें तो आयोग सशस्त्र बलों के सदस्यों के द्वारा मानव अधिकारों के अतिक्रमण के शिकायत के बारे में कार्रवाई करते समय निम्नलिखित प्रक्रिया अपनाएगा, अर्थात आयोग स्वप्रेरणा से या किसी अर्जी की प्राप्ति पर केंद्रीय सरकार से रिपोर्ट मांग सकेगा। रिपोर्ट के प्राप्ति के पश्चात आयोग यथास्थिति शिकायत के बारे में कोई कार्यवाही नहीं करेगा करेगा या उस सरकार उस सरकार को अपनी सिफारिशें कर सकेगा। तो ध्यान रखिएगा दो इसमें जो है इसमें उसके कह सकते हैं कि जो प्रक्रिया दिया गया है अपना सकता है, दो प्रक्रियाएं। क्वेश्चन नंबर 53 है, निम्न में से कौन सी एक संवैधानिक संस्था नहीं है? कौन सा एक जो है इसमें जो चार ऑप्शन दिए गए इनमें से आपको बताना है कौन एक संवैधानिक संस्था नहीं है। ऑप्शन ए दिया गया मानवाधिकार आयोग, ऑप्शन बी है राज्य का वित्त आयोग, ऑप्शन सी है लोकसभा का सचिवालय और ऑप्शन डी है केंद्र का वित्त आयोग। तो देखिए इसमें जो है मानव अधिकार आयोग एक संवैधानिक संस्था नहीं है, तो ए ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है। मानवाधिकार आयोग संविधानेतर संस्था है, ध्यान रखिएगा मानवाधिकार आयोग किस प्रकार का संस्था है, तो संविधानेतर, जिसका गठन मानवाधिकार संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे के द्वारा किया गया है। अन्य तीनों संस्थाओं का उल्लेख संविधान में है। राज्य वित्त आयोग अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस झ और अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस म और संसद का सचिवालय जो है अनुच्छेद अंठानवे और केंद्रीय वित्त आयोग अनुच्छेद दो सौ अस्सी और दो सौ इक्यासी, इसमें जो है इसका वर्णन किया गया है। चौवन नंबर क्वेश्चन, निम्न में से किस एक की प्रतिस्थिति अन्य तीनों से भिन्न है? निम्न में से किस एक की प्रति जो है सॉरी निम्न में से किस एक की परिस्थिति जो है अन्य तीनों से भिन्न है? यह है इसमें से जो ऑप्शन होगा वो है आपका राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग। राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग एक संविधानेतर निकाय है, जबकि अन्य तीनों राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग अनुच्छेद दो सौ सॉरी तीन सौ अड़तीस बी और पिछड़े वर्ग की दशाओं के अन्वेषण के लिए आयोग की नियुक्ति अनुच्छेद 340, वित्त आयोग अनुच्छेद 280।
निर्वाचन आयोग अनुच्छेद 324 संवैधानिक निकाय है। तो ध्यान रखिएगा, जो राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग है एक संविधानेतर निकाय है, बाकी सभी जो है संवैधानिक निकाय है जो ऑप्शन में दिया गया है। क्वेश्चन नंबर 55 है, निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित नहीं है? तो देखिए इसमें राष्ट्रीय विकास परिषद जो दिया गया है इसका स्थापना उन्नीस सौ चौवन दिया गया है, जो कि सही सुमेलित नहीं है। बी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही होगा। इसके बारे में हम लोग देख लेते हैं। देखिए अंतर्राज्य परिषद का स्थापना कब हुआ था? 1990 में। राष्ट्रीय विकास परिषद उन्नीस सौ बावन, केंद्रीय सतर्कता आयोग का स्थापना उन्नीस सौ चौसठ में और राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग का स्थापना उन्नीस सौ तिरानवे में किया गया था। छप्पन नंबर क्वेश्चन है, संविधान पुनरीक्षण के लिए नियुक्त राष्ट्रीय आयोग से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार करिए। चार कथन है। पहला, इसकी रिपोर्ट अनुशंसात्मक प्रकृति की होगी। दूसरा, इसकी नियुक्ति संसद के अनुमोदन से हुई है। तीसरा, इसकी अध्यक्षता जस्टिस एम एन वेंकटचलैया कर रहे हैं। और चौथा, इसमें जो कथन दिया गया है, यह देश की सामाजिक आर्थिक आवश्यकताओं पर अपना ध्यान केंद्रित करेगा। तो संविधान पुनरीक्षण के लिए नियुक्त राष्ट्रीय आयोग से संबंधित जो कथन है इसमें जो सही है वह है आपका पहला और तीसरा, यानी इसकी रिपोर्ट अनुशंसात्मक प्रकृति की होगी और इसकी अध्यक्षता जस्टिस एम एन जो है वेंकटचलैया कर रहे हैं। तो आपका बी ऑप्शन आप इसमें जो है बिल्कुल सही है। संविधान के पुनरीक्षण के लिए आयोग की नियुक्ति 22 फरवरी 2000 को जस्टिस एम एन वेंकटचलैया की अध्यक्षता में केंद्रीय सरकार के द्वारा की गई थी, न कि संसद के द्वारा। इसका कार्य संविधान के विगत 50 वर्षों के कार्यान्वयन की समीक्षा करना और आज के समय में इसकी प्रभावशीलता का आकलन करना था। आयोग ने अपनी अंतिम रिपोर्ट जो है 31 मार्च 2002 को पेश की। संतावन नंबर क्वेश्चन है, संविधान समीक्षा आयोग जिसे फरवरी 2000 में गठित किया गया, इसके अध्यक्ष हैं कौन अध्यक्ष थे? संविधान समीक्षा आयोग जिसे फरवरी 2000 में गठित किया गया, इसके अध्यक्ष हैं एम एन वेंकटचलैया, यानी ए ऑप्शन। और अंठावन नंबर क्वेश्चन है, केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड का अध्यक्ष कौन है? केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड का अध्यक्ष कौन है? तो देखिए इसमें जो ऑप्शन है डाउटफुल है, सही नहीं है, इसके बारे में हम लोग यहाँ पर डिस्कस करेंगे, इंपॉर्टेंट है। जल प्रदूषण निवारण एवं नियंत्रण अधिनियम 1974 के प्रावधानों के तहत केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड का गठन सितंबर 1974 में किया गया। इस अधिनियम के अनुसार केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड का एक पूर्णकालिक अध्यक्ष होगा तथा केंद्र सरकार के द्वारा पर्यावरण से संबंधित मामलों में विशेष ज्ञान या व्यवहारिक अनुभव वाले व्यक्ति को अथवा पर्यावरण से संबंधित संस्थानों के प्रशासन के ज्ञान और अनुभव वाले व्यक्ति को इसका जो है अध्यक्ष नामित किया जाएगा। वर्तमान में इसके अध्यक्ष शिवदास मीणा है। अट्ठाईस मई, सॉरी, 18 मई 2020 से है। ध्यान रखिएगा, इनका जो आ, समय है 18 मई 2020 से है और वर्तमान में इसके अध्यक्ष कौन है? शिवदास मीणा। उनसठ नंबर क्वेश्चन है, स्वर्ण सिंह समिति ने जिस प्रश्न पर विचार किया था वह था। स्वर्ण सिंह समिति ने किस प्रश्न पर विचार किया था? तो मूल अधिकारों के तुलना में निर्देशक तत्वों को अग्रता, यानी सी ऑप्शन। 1976 में कांग्रेस ने सरदार स्वर्ण सिंह की अध्यक्षता में एक समिति का गठन किया था, ठीक है, और इसे तत्समय संविधान संशोधन समिति के नाम से जाना गया। बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम 1976 इसी समिति के सिफारिशों पर जो है, सिफारिशों का परिणाम है और इसने भारत के लिए राष्ट्र मतलब कि राष्ट्रपतीय प्रणाली पर विचार करते हुए इसे जो है अनुपयुक्त बताया था तथा इसने जो है मुख्य रूप से जिस प्रश्न पर विचार किया था वह था मूल अधिकारों के तुलना में निर्देशक तत्वों की अग्रता। और 60 नंबर क्वेश्चन है, केंद्रीय सतर्कता आयोग की स्थापना किसकी अनुशंसा पर की गई? इसका सही जवाब होगा संथानम समिति। केंद्रीय सतर्कता आयोग की स्थापना संथानम समिति के सिफारिशों पर केंद्र सरकार ने फरवरी 1964 में की। राष्ट्रपति के द्वारा एक अध्यादेश जारी किए जाने के फलस्वरूप केंद्रीय सतर्कता आयोग को 25 अगस्त उन्नीस से सांविधिक दर्जा देकर एक बहुसदस्यीय आयोग बना दिया गया। केंद्रीय सतर्कता आयोग अधिनियम वर्ष 2003 में संसद के द्वारा अधिनियमित किया गया, जिसके तहत इसमें अध्यक्ष के रूप में केंद्रीय सतर्कता आयुक्त के साथ दो से अनधिक सतर्कता आयुक्त सदस्य होते हैं। 61 है, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद केंद्रीय सतर्कता आयोग का वर्णन करता है? वह कौन सा अनुच्छेद है जो केंद्रीय सतर्कता आयोग का वर्णन करता है? सही जवाब होगा इनमें से कोई नहीं, डी ऑप्शन। ठीक है, तो जो ऑप्शन दिया गया है उसमें नहीं दिया गया है। केंद्रीय सतर्कता आयोग का गठन 1964 में केंद्र सरकार के द्वारा पारित एक प्रस्ताव के तहत हुआ था। संथानम समिति के सिफारिश पर जो है इसका गठन हुआ। सितंबर 2003 में संसद, संसद के द्वारा पारित विधि के द्वारा इसे जो है सांविधिक दर्जा दिया गया। इसका उल्लेख संविधान में नहीं है, ध्यान रखिएगा। 62 है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? तो केंद्रीय सतर्कता आयोग का स्थापना वर्ष जो दिया गया उन्नीस ये सही है। और केंद्रीय अन्वेषण ब्यूरो का जो स्थापना वर्ष है उन्नीस दिया गया, यह भी सही है। लेकिन जो सी और डी है, भ्रष्टाचार भ्रष्टाचार निरोधक कानून, इसका स्थापना उन्नीस सौ पचासी, यह गलत है। और प्रवर्तन निदेशालय की स्थापना 2000 में दिया गया, यह भी गलत है। सी और डी आपका सुमेलित नहीं है, ध्यान रखिएगा।
केंद्रीय अन्वेषण ब्यूरो की स्थापना जो है वर्ष उन्नीस में, केंद्रीय सतर्कता आयोग की स्थापना उन्नीस में हुई थी, जबकि भ्रष्टाचार निरोधक कानून उन्नीस सौ अट्ठासी में निर्मित हुआ। प्रवर्तन निर्देशालय की स्थापना वर्ष जो है उन्नीस सौ छप्पन में है, यानी जो प्रवर्तन निर्देशालय की स्थापना हुआ था उन्नीस सौ छप्पन में हुआ था, ध्यान रखिएगा। 63 है, मंडल आयोग जिसके प्रस्तावों ने अक्षुण्ण विवाद का सूत्रपात किया है को गठित करने वाले थे। मंडल आयोग जिसके प्रस्तावों ने अक्षुण्ण विवाद का सूत्रपात किया को गठित करने वाले थे मोरारजी देसाई, बी ऑप्शन। मंडल आयोग यानी पिछड़ा वर्ग आयोग वर्ष 1979 में तत्कालीन प्रधानमंत्री मोरारजी देसाई के नेतृत्व वाली जनता पार्टी सरकार के द्वारा जो है सामाजिक और शैक्षिक रूप से पिछड़े लोगों की पहचान करने के लिए संविधान के अनुच्छेद 340 के प्रावधान के तहत गठित किया गया था और इसके अध्यक्ष बिंदेश्वरी प्रसाद मंडल थे। इस आयोग में चार अन्य सदस्य थे, दीवान मोहनलाल, आर आर भोले, दीनबंधु साहू और के सुब्रमण्यम। इनमें से दीनबंधु साहू के नवंबर 1979 में स्वास्थ्य कारणों से जो है इस्तीफा देने के कारण उनके स्थान पर एल आर नाई को जो है सदस्य नियुक्त किया गया था। इस आयोग ने 31 दिसंबर 1980 को अपनी रिपोर्ट राष्ट्रपति को सौंपी। चौसठ नंबर क्वेश्चन है, मंडल आयोग रिपोर्ट किस वर्ष प्रस्तुत की गई? मंडल आयोग रिपोर्ट किस वर्ष प्रस्तुत की गई? तो 1980 में। सी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है, ऊपर में इसके बारे में हम लोगों ने डिस्कस किया है। 65 है, 1990 में अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जो है अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति राष्ट्रीय आयोग के रिपोर्ट के अनुसार अनुसूचित जाति एवं जनजाति के अत्याचार का कारण नहीं है। तो 1990 में अनुसूचित जाति एवं जनजाति राष्ट्रीय आयोग की रिपोर्ट के अनुसार अनुसूचित जाति एवं जनजाति के अत्याचार का जो कारण नहीं है वो है आपका धार्मिक कारण, डी ऑप्शन। 1990 में अनुसूचित जाति एवं जनजाति राष्ट्रीय आयोग की रिपोर्ट के अनुसार अनुसूचित जाति एवं जनजाति के अत्याचार के कारणों में शामिल है भूमि निर्वसन, बंधुआ मजदूरी, ऋणग्रस्तता, जबकि धार्मिक कारण इसमें शामिल नहीं है। छाछठ नंबर क्वेश्चन है, भारत के संविधान के निम्नांकित में से किस अनुच्छेद के अंतर्गत संघ लोक सेवा आयोग और राज्य लोक सेवा आयोग का जो है प्रावधान किया गया है? तो बताइए किस अनुच्छेद के अंतर्गत संघ लोक सेवा आयोग और राज्य लोक सेवा आयोग का प्रावधान किया गया है? इसका सही जवाब होगा अनुच्छेद 315 ए ऑप्शन। अनुच्छेद 315 के अनुसार संघ के लिए एक संघ लोक सेवा आयोग और प्रत्येक राज्य के लिए एक जो है लोक सेवा आयोग होगा। साथ ही दो या अधिक राज्यों के परस्पर करार और उन राज्यों के विधानमंडलों के इस आशय का संकल्प पारित करने पर संसद विधि के द्वारा उन राज्यों के लिए संयुक्त लोक सेवा आयोग के लिए जो है उपबंध कर सकती है। सड़सठ नंबर है, भारत के संघ लोक सेवा आयोग के लिए निम्न में से कौन सही है? भारत के संघ लोक सेवा आयोग के लिए निम्न में से कौन सही है? तो इसका सही जवाब होगा, इसका राज्य लोक सेवा आयोग से कोई लेना देना नहीं है। तो बी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है। अनुच्छेद 315 के अंतर्गत अगर बात करें तो संघ एवं राज्यों के लिए लोक सेवा आयोगों के गठन का जो है प्रावधान किया गया है। इसके अंतर्गत संघ एवं राज्य का यह कर्तव्य होगा कि वह अपनी अपनी सेवाओं में जो है नियुक्ति के लिए लोक सेवा आयोग की स्थापना करें। भारतीय संविधान के अनुसार संघ लोक सेवा आयोग तथा राज्य लोक सेवा आयोग अपने अपने कार्यों के लिए एक दूसरे से स्वतंत्र हैं। 68 है, निम्नलिखित में से कौन सही है? संघ लोक सेवा आयोग एक, बताइए क्या नियामक संगठन है, वैधानिक संगठन है? और सी ऑप्शन है, इसमें बताया गया सी में कि संसदीय अध्यादेश से स्थापित है, संवैधानिक संगठन है। तो देखिए संवैधानिक संगठन है। संघ लोक सेवा आयोग एक संवैधानिक संगठन है क्योंकि इसका गठन संविधान के उपबंधों के तहत जो है किया गया है, इसलिए यह संवैधानिक संगठन है। 69 है, संघ लोक सेवा आयोग अपना वार्षिक प्रतिवेदन किसको सौंपता है? संघ लोक सेवा आयोग अपना वार्षिक प्रतिवेदन किसको सौंपता है? तो राष्ट्रपति को। अनुच्छेद 323 एक के अनुसार अगर बात करें तो संघ लोक सेवा आयोग का यह कर्तव्य होगा कि वह राष्ट्रपति को जो है आयोग के द्वारा किए गए कार्यों के बारे में प्रतिवर्ष वार्षिक प्रतिवेदन दे, जिसे राष्ट्रपति एक ज्ञापन पत्र सहित संसद के प्रत्येक सदन के समक्ष प्रस्तुत करेंगे। इस ज्ञापन पत्र में उन विषयों का उल्लेख किया जाता है जिनमें आयोग के सिफारिशों को स्वीकार नहीं किया गया, साथ ही उन सिफारिशों को न मानने के कारणों का भी उल्लेख किया जाता है। सत्तर नंबर क्वेश्चन है, सही विकल्प चुनने हैं आपको। दो या दो से अधिक राज्यों के लिए संयुक्त लोक सेवा आयोग अध्यक्ष की नियुक्ति कौन करता है? इसका सही जवाब होगा भारत के राष्ट्रपति के द्वारा, यानी ए ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 316 एक अनुसार अगर बात करें तो संघ लोक सेवा आयोग या संयुक्त लोक सेवा आयोग दो या दो से अधिक राज्यों के लिए अध्यक्ष और सदस्यों की नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है, जबकि राज्य लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष तथा सदस्यों की नियुक्ति राज्यपाल के द्वारा की जाती है। 71 है, राज्य लोक सेवा आयोग का अध्यक्ष किसके द्वारा जो है नियुक्त किया जाता है? तो आप बताइए, सेम क्वेश्चन सेम जवाब, राज्य लोक सेवा आयोग का अध्यक्ष किसके द्वारा नियुक्त किया जाता है? तो राज्य के राज्यपाल के द्वारा। इसके बाद 72 है, राज्य लोक सेवा आयोग के सदस्यों की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? तो राज्यपाल के द्वारा। B option is right option. आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट 73, संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत लोक सेवा आयोग के सदस्य को जो है हटाया जा सकता है? तो अनुच्छेद 317 के आ, मतलब कि अंतर्गत।
देखिए, अनुच्छेद 317 के अनुसार लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष या किसी अन्य सदस्य को केवल कदाचार के आधार पर राष्ट्रपति के ऐसे आदेश से उसके पद से जो है हटाया जाएगा, जो उच्चतम न्यायालय को राष्ट्रपति के द्वारा निर्देश किए जाने पर उस न्यायालय के द्वारा अनुच्छेद 145 के अधीन इस प्रयोजन के लिए निर्धारित प्रक्रिया के अनुसार की गई जांच के पश्चात इस संबंध में दिए गए प्रतिवेदन के आधार पर जारी किया गया हो। 74 है, निम्न में से कौन पदाधिकारियों को जो है हटाने में संसद की कोई भूमिका नहीं होती है? निम्न में से कौन से पदाधिकारियों को हटाने में संसद की कोई भूमिका नहीं होती है? बताइए इसका सही जवाब क्या होगा? देखिए, इसका सही जवाब होगा अध्यक्ष संघ लोक सेवा आयोग, यानी तीसरा, केवल डी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है। इसके बारे में देख लेते हैं। अनुच्छेद 317 के अनुसार अगर बात करें तो लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष या किसी अन्य सदस्य को केवल कदाचार के आधार पर राष्ट्रपति के ऐसे आदेश से उसके पद से जो है हटाया जाएगा, जो उच्चतम न्यायालय को राष्ट्रपति के द्वारा निर्देश किए जाने पर उस न्यायालय के द्वारा अनुच्छेद 145 के अधीन इस प्रयोजन के लिए निर्धारित प्रक्रिया के अनुसार की गई जांच के पश्चात इस संबंध में दिए गए प्रतिवेदन के आधार पर जारी किया गया हो। जबकि उच्चतम और उच्च न्यायालय में न्यायाधीशों और भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक को हटाने में संसद की भूमिका होती है तथा इन्हें अनुच्छेद 124(4 में उपबंधित रीति से संसद के प्रत्येक सदन के द्वारा विशेष बहुमत से समावेदन पारित करने पर राष्ट्रपति के आदेश से हटाया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 75 है, निम्न में से किस मामले में राज्य लोक सेवा आयोग से परामर्श नहीं लिया जाता है? किस मामले में राज्य लोक सेवा आयोग से परामर्श नहीं लिया जाता है? इसका सही जवाब होगा डी ऑप्शन, सिविल सेवाओं का स्थानांतरण पर। सिविल सेवाओं का स्थानांतरण पर क्या किया जाता है बताइए? तो सिविल सेवा, आ, सिविल सेवाओं के स्थानांतरण पर राज्य लोक सेवा आयोग से परामर्श नहीं लिया जाता है। अनुच्छेद 320 के अंतर्गत अगर बात करें तो राज्य लोक सेवा आयोग के कृत्यों में सिविल सेवकों के स्थानांतरण का कार्य सम्मिलित नहीं है, जबकि प्रश्नगत अन्य कार्य राज्य लोक सेवा आयोग के कृत्यों में शामिल है। इसीलिए सिविल सेवकों के स्थानांतरण संबंधी परामर्श राज्य लोक सेवा आयोग से नहीं लिया जाता है। 76 है, किसी राज्य लोक सेवा आयोग के कार्यों को जो है निम्नलिखित में से किस एक के अनुमोदन से संघ लोक सेवा आयोग को सौंपा जा सकता है? तो भारत के राष्ट्रपति के द्वारा, यानी डी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है। किसी राज्य लोक सेवा आयोग के कार्यों को निम्नलिखित में से किस एक के अनुमोदन से, तो राष्ट्रपति के अनुमोदन से जो है संघ लोक सेवा आयोग को सौंपा जा सकता है।
सतहत्तर नंबर क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के व्यय किस निधि पर भारित होते हैं? तो राज्य के संचित निधि पर। बी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है। अनुच्छेद 322 के अनुसार अगर बात करें तो संघ लोक सेवा आयोग के व्यय भारत के संचित निधि पर, जबकि राज्य लोक सेवा आयोग के व्यय संबंधित राज्य के संचित निधि पर भारित होते हैं। 78 है, भारत में पहली बार लोक सेवा आयोग की स्थापना जिस अधिनियम से हुई वह कौन सा था? पहली बार भारत में लोक सेवा आयोग की स्थापना जिस अधिनियम से हुई वह कौन सा अधिनियम था? तो government of India act 1919। C option आपका बिल्कुल सही है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको ध्यान में रखिएगा। 1919 के भारत शासन अधिनियम के धारा छियानवे सी के अंतर्गत भारत में प्रथम लोक सेवा आयोग 1 अक्टूबर 1926 को स्थापित किया गया। उस समय इसमें एक अध्यक्ष और चार सदस्य थे। सर रॉस बार्कर जो है इसके प्रथम अध्यक्ष थे। 1935 के अधिनियम के तहत इसका नाम 1 अप्रैल 1937 को संघीय लोक सेवा आयोग रखा गया तथा 26 जनवरी 1950 को भारतीय संविधान के लागू होने के साथ यह संघ लोक सेवा आयोग में परिवर्तित हो गया। प्रांतीय स्तर पर पहली बार 1930 में मद्रास सेवा आयोग की स्थापना की गई थी। 1935 के अधिनियम के तहत प्रत्येक प्रांत या प्रांतों के समूह के लिए प्रांतीय लोक सेवा आयोग के लिए भी प्रावधान किए गए थे, जिसके तहत 1937 में सात प्रांतीय लोक सेवा आयोग स्थापित हुए थे। 79 है, यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन की प्रथम महिला अध्यक्ष का नाम क्या है? यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन की प्रत्येक सॉरी प्रथम महिला का जो प्रथम महिला अध्यक्ष का जो नाम है वह है आपका रोज मैथ्यू। यह रोज मैथ्यू जो है प्रथम महिला अध्यक्ष यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन की है। आगे बढ़ते हैं और 80 नंबर क्वेश्चन है, भारत के संदर्भ में नौकरशाही का निम्नलिखित में से कौन सा उपयुक्त चरित्र चित्रण है? तो नौकरशाही का आपको बताना है, जो चार इसमें जो चार कथन दिए गए हैं इसमें बताना है कि उपयुक्त चरित्र चित्रण इनमें किन कथनों में किया गया है नौकरशाही का। तो सही जवाब होगा लोक नीति को क्रियान्वित करने वाला अभिकरण, यानी डी ऑप्शन। ठीक है, भारत के संदर्भ में नौकरशाही वो माध्यम है जिसके द्वारा सरकार की लोकहितकारी नीतियां जनता तक पहुंचती है। इस प्रकार यह सरकार की लोक नीति को क्रियान्वित करने वाला अभिकरण होता है। नौकरशाही से यह अपेक्षित होता है कि वह राजनीतिक रूप से तटस्थ हो और इसका अर्थ यह है कि नौकरशाही नीतियों पर विचार एवं उन्हें क्रियान्वित करते समय किसी राजनीतिक दृष्टिकोण का समर्थन नहीं करती है। इस रूप में नौकरशाही राजनीतिक से दूर रहती है। भारतीय नौकरशाही का जटिल स्वरूप है। इसमें अखिल भारतीय सेवाएं, प्रांतीय सेवाएं, स्थानीय सरकार के कर्मचारी और लोक उपक्रमों के तकनीकी तथा प्रबंधकीय अधिकारी सम्मिलित हैं। यद्यपि नौकरशाही आर्थिक वृद्धि को सुलभ करने वाले अभिकरण के रूप में कार्य करती हैं, तथापि राजनीतिक अस्थायित्व लोकसभा में विश्वास मत पर निर्भर करता है। इसके बाद 81 है, निम्नलिखित में से भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद प्रसाद का सिद्धांत उल्लेखित करता है? भारतीय संविधान का वो कौन सा अनुच्छेद है जो प्रसाद का सिद्धांत उल्लेखित करता है? सही जवाब होगा अनुच्छेद 310। भारतीय संविधान का अनुच्छेद 310 जो है प्रसाद का सिद्धांत उल्लेखित करता है और इसके अनुसार प्रत्येक व्यक्ति जो रक्षा सेवा का या संघ की सिविल सेवा का या अखिल भारतीय सेवा का सदस्य है अथवा रक्षा से संबंधित कोई पद या संघ के अधीन कोई सिविल पद धारण करता है, राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत पद धारण करता है और प्रत्येक व्यक्ति जो किसी राज्य के सिविल सेवा का सदस्य है या राज्य के अधीन कोई सिविल पद धारण करता है, उस राज्य के राज्यपाल के प्रसाद पर्यंत पद धारण करता है। इसी के साथ आज का सेशन समाप्त होता है। नेक्स्ट सेशन में हम लोग अस्थायी विशेष प्रावधान के बारे में डिस्कस करेंगे। आप अपना प्रतिक्रिया जरूर दीजिए, आपके प्रतिक्रियाओं का हमें बेसब्री से इंतजार रहता है। और जिन लोगों ने टेलीग्राम चैनल और टेलीग्राम क्विज Group को ज्वाइन नहीं किया है तो प्लीज Group को ज्वाइन करिए और इसका जो लिंक है वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। तो थैंक यू, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में।